कैसे हैं आप सब लोग? सो आज हम बात करने वाले हैं कुछ फाइव इंपॉर्टेंट मिस्टेक्स जो हम जनरली रजिस्ट्रेशन के टाइम करते हैं और बाद में हमें वो इशू फेस करना पड़ता है। क्योंकि मैंने देखा है पर्टिकुलरली दो या तीन साल से कि फिर स्टूडेंट बाद में बोलते हैं कि सर ये तो हमने उस बार ध्यान नहीं दिया था और अब हमें दिक्कत आ रही है। और कुछ लोग तो इतना पैनिक हो जाते हैं कि बोले हमारा एडमिशन में कुछ प्रोसेस दिक्कत ना आ जाए सर। तो वो वो गलतियाँ मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि आपको किन किन चीज़ों पर फोकस करना है। ये पाँच गलतियाँ आपको बिल्कुल नहीं करनी है। तो कुछ माइनर है, कुछ मेजर है। तो सबसे पहले हम, सबसे पहले वाली बात करते हैं हम तो होता है कि अपना बैंक डिटेल, ठीक है। सबसे पहले बैंक डिटेल, ठीक है। जब आप बैंक डिटेल्स फिल करते हैं ना, बैंक डिटेल्स आपको वही वही फिल करनी है, आपके पेरेंट्स की फिल करनी है, ठीक है, या आपकी खुद की सेल्फ, ठीक है। M.P. ऑनलाइन वाले भैया की, ऑनलाइन वाले भैया की आपको फिल नहीं करनी है, क्योंकि वो बैंक जो आप डिटेल फिल करेंगे अगर आप सेकंड राउंड में, जैसे फर्स्ट राउंड की तो इतनी फ़ीस नहीं रहेगी, लेकिन आप सेकंड राउंड में जब पार्टिसिपेट करेंगे तो उसमें अगर आपको किसी प्राइवेट कॉलेज में लेना है अपन तो प्राइवेट कॉलेज में ले रहे हैं तो उसकी एक पर्टिकुलर फ़ीस होती है, वो अप्रॉक्स वन लाख प्लस होती है, वन लाख से ऊपर होती है, ठीक है। तो वो फ़ीस आपको पे करनी पड़ती है और वो फ़ी वापस रिटर्न आती है COUNSELLING के बाद, जब COUNSELLING पूरी ओवर हो जाती है, सब कॉलेज अलॉट हो जाते हैं। तो अब क्या होता है कि अगर हम दूसरा बैंक अकाउंट दे दिया, आपने किसी और का बैंक अकाउंट नंबर दे दिया, तो ना उसी बैंक अकाउंट में जाएगा। जो मान लो आपने M.P. ऑनलाइन वाले भैया का दिया ना, तो उसी बैंक अकाउंट में जाएगा। तो आप जिस भी, जिसका भी अकाउंट देंगे ना, उसी के अकाउंट में पैसा जाएगा, ठीक है। पेरेंट्स का दीजिए, सेल्फ का दीजिए, ताकि वो बैंक अकाउंट उसी में आपका वो पैसा रिटर्न हो। सेकंड जो गलती हम जनरली जो करते हैं वो है मोबाइल नंबर, ठीक है। मोबाइल नंबर, ठीक है, मोबाइल नंबर आपको वही देना है जो आपके पास अभी एक्टिव है, ठीक है ना, या आपके पेरेंट्स का है या आपका है, ठीक है ना। मोबाइल नंबर आपका एक्टिव होना चाहिए। यहाँ पे नहीं, यहाँ तो ओटीपी आएगा ही सही रजिस्ट्रेशन में, उसके बाद आपको कॉलेज में भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। मैंने कुछ स्टूडेंट्स को देखा है कि वहाँ पर पैनिक करते हुए कि हमने ये वाला मोबाइल नंबर दे दिया था, तो मोबाइल नंबर वही दीजिए जो आपका फर्दर चालू रहेगा जब तक आपका पूरा COUNSELLING प्रोसेस ना हो जाए। तो ये मोबाइल नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बैंक और मोबाइल नंबर के डिटेल का आप बिल्कुल इन चीज़ों का ध्यान रखिए, ठीक है। एक थर्ड डिटेल जो मैंने जनरली होता नहीं है, लेकिन मैंने कुछ चीज़ों मेरे फ्रेंड्स में नोटिस की थी, वो है नेम और सर नेम, ठीक है। इनका सीक्वेंस, ठीक है ना, सीक्वेंस सही होना चाहिए, क्योंकि हम कभी M.P. ऑनलाइन वाले भैया से भरवाते हैं, ठीक, तो भैया क्या करते हैं कि सीक्वेंस उल्टा डाल देते हैं। जैसे मेरे फ्रेंड का क्या हुआ था, उसका ना, उसका नाम था, मान लो उसका नाम था एक्स, तो उसने और आ, उसका सरनेम था वाई, तो उसने भैया ने क्या किया था, पहले वाई डाल दिया था फिर एक्स डाल दिया था, ऐसे उन्होंने कुछ मिस्टेक कर दी थी, ठीक है। तो इस स्पेशल इस बात का स्पेशली ध्यान रखिए कि आपका नेम सरनेम सीक्वेंस में हो, और नेम और सरनेम के बाद आपको ये भी डालना चाहिए स्पेलिंग, ठीक है ना। स्पेलिंग आपको देखनी है कि स्पेलिंग सही करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है, वो बिल्कुल आपको दो बार या तीन बार रुक के चेक कीजिए भैया मेरी स्पेलिंग है कि नहीं है करेक्ट, क्योंकि वो भी बहुत ज़रूरी होती है। भैया कुछ बार कुछ वर्ड्स मिसिंग कर देते हैं और फिर बाद में COUNSELLING में क्या है वो लोग प्रॉब्लम करते हैं कि आपका नाम मैच नहीं हो रहा, आपका ये वाला मैच नहीं हो रहा, तो आप नाम और वो बिल्कुल परफेक्टली भरिए, ठीक है ना। आप देख लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए COUNSELLING करवाते या रजिस्ट्रेशन करवाते वक्त तो भैया के यहाँ M.P. ऑनलाइन पे, ठीक है। फोर्थ जो मिस्टेक होती है वो होती है आ, हमारी ट्रैकर, ठीक है ना। आपको ट्रैकर देखना है कि ग्रीन हुआ कि नहीं, ठीक है ना। जब तक ग्रीन नहीं हुआ है ट्रैकर आपको वहाँ देखने को मिलता है, जो मैंने कल एक वीडियो डाला उसमें दिखाया था, ट्रैकर ग्रीन होना चाहिए, ठीक है ना। वो ट्रैकर ग्रीन होगा उसके बाद ही आपकी प्रोसेस कंप्लीट होगी। अगर वो ट्रैकर ग्रीन नहीं होता है तो प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगी। आप उसको डबल चेक कीजिए कि भैया ट्रैकर ग्रीन हुआ कि नहीं। जैसे मान लो आपने प्रोफाइल क्रिएट करी, ठीक है, फिर रजिस्ट्रेशन किया, ठीक है ना, तो वो ट्रैकर ग्रीन होना चाहिए रजिस्ट्रेशन में, ठीक है ना, तभी आपका रजिस्ट्रेशन माना जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो फिफ्थ मिस्टेक है वो जो हम जनरली करते हैं कि जैसे आप पेमेंट है ना, पेमेंट पेमेंट होने के बाद एक प्रिंट आउट स्लिप जनरेट होती है, ठीक है ना। वो प्रिंट आउट स्लिप जनरेट होने के बाद ही आपको कंफर्म होगा कि हाँ आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया। तो प्रिंट आउट स्लिप भैया से लें ताकि आपके पास एक सबूत रहेगा कि हाँ आ, मेरा रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो ये कुछ पांच मिस्टेक्स हम जनरली करते हैं। और भी मिस्टेक्स होती है जो कि हम COUNSELLING के वक्त करते हैं, तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि COUNSELLING में क्या क्या मिस्टेक होती है और कहाँ का दिक्कत आती है। रजिस्ट्रेशन में जनरली ये दिक्कत होती है, तो ये मेरे साथ भी कुछ इसमें इश्यू फेस हुआ था जब मैंने ट्वेंटी में करवाया था, तो आपको शेयर किए। आप इस इनिशियली तीन तीन डिटेल्स पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए, नाम, मोबाइल नंबर और बैंक डिटेल, ठीक है। Thank you for watching.